नेक्स्ट एडजस्टमेंट है provision for discount on debtors. Provision for discount on debtors क्या होता है? Provision for discount on debtors होता है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स होता है कि हो सकता है हमें कुछ पैसे ना मिले। Provision for doubtful debts, provision for bad debts. Provision for discount on debtors होता है कि जब लोग हमें पैसे देंगे, जो डेटर्स हैं जब वो पेमेंट करेंगे तो हो सकता है कि मुझे उनको डिस्काउंट देना पड़े। Provision for discount on debtors कि जब डेटर्स मेरी पेमेंट करेंगे तो हो सकता है कि मुझे उनको कुछ डिस्काउंट देना पड़े। कह रहा जब आपको पहले से ही पता है कि आप डिस्काउंट देते हो 2-4% जो भी, तो पहले से उसके लिए प्रोविजन क्रिएट करो। क्यों? Because of the concept of prudence. तो जनरल एंट्री क्या होती है provision for discount on debtors की? Profit and loss account debited to provision for discount on debtors. तो ये तीनों इंटररिलेटेड एडजस्टमेंट है, इसलिए एक साथ खत्म कर रहा हूं। Bad debts, provision for bad and doubtful debts और provision for discount on debtors sequence में है, तीनों इंटररिलेटेड है, ध्यान से देखना। हुआ क्या, एक बारी पीएनएल अकाउंट में डेबिट साइड पे आ गया, पीएनएल अकाउंट डेबिटेड, और एक बारी सेम जैसे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स है वैसे ही provision for discount on debtors है। It will be shown as a deduction from sundry debtors on the asset side of the balance sheet. Treatment यही रहेगी किसकी, provision for discount on debtors की। एक बारी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड पे, एक बारी डेटर्स में से as a deduction. Sir debtors में से तो हमें बैड डेट्स राइट ऑफ भी करने हैं, हमें एक बारी प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी माइनस करने हैं और provision for discount on debtors भी माइनस करने हैं। तो किस ऑर्डर में? तो बेटा ऑर्डर ये होता है कि डेटर्स में से सबसे पहले माइनस होंगे further bad debts, bad debts written off, फिर माइनस होगा provision for bad and doubtful debts, फिर माइनस होगा provision for discount on debtors. तो ध्यान से देखेंगे बेटा, एक एग्जाम्पल से सिखाऊंगा। Very very interesting, very very important. Trial balance में दे रखे हैं डेटर्स, डेटर्स क्या है 1 lakh, bad debts trial balance में आ रहे हैं 5000। अब मजेदार एडजस्टमेंट बैड डेट्स की भी है, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट और डाउटफुल डेट्स की भी है, provision for discount on debtors की भी है। तो ध्यान से देखना, काफी कुछ सीखने को मिलेगा, मजा आएगा। तो चलो एक एक करके बात करते हैं। डेटर्स हैं 1 लाख, बैड डेट्स हैं 5000। तो बैड डेट्स, बैड डेट्स कितने हैं 5000, डेटर्स कितने हैं 1 लाख। ट्रायल बैलेंस आइटम दिखा दिए, इनका काम खत्म। Further bad debts amounted to 10,000, तो बैड डेट्स में ऐड हो जाते हैं क्या, फर्दर बैड डेट्स।
फर्दर बैड डेट्स एक बारी बैड डेट्स में ऐड हो जाते हैं, एक बारी डेटर्स में से माइनस हो जाते हैं। फर्दर बैड डेट्स एक बारी बैड डेट्स में ऐड हो गए, एक बारी डेटर्स में से माइनस हो गए। अब कितने आ गए? 90,000। अभी तक किसी को कोई भी डाउट?
No sir.
No sir.
ठीक है, तो बैड डेट्स रिटर्न ऑफ, एक बारी बैड डेट्स में ऐड हो गए, एक बारी डेटर्स में से माइनस हो गया। Now provision for bad and doubtful debts, provision for doubtful debts 5% create करना है। मिस्टर आर्यन मल्होत्रा आप बताएँगे। 90,000 बाहर ना दिखा के अभी अंदर, अभी चल रहा है सिलसिला। Minus provision for bad debts, provision create करना है कितना? 5%, 1 लाख का या 90,000 का? 5% provision on debtors.
Ninety thousand का।
Sure,
Yes sir.
Correct answer. Why 90,000, why not 1 lakh? Answer is correct कि 90,000 का 5% होगा प्रोविजन। मैं कह रहा हूँ 1 लाख का क्यों नहीं? जल्दी ट्राई करो आर्यन, वरना बोलो पास।
क्योंकि सर उसमें अभी मतलब हमें पता नहीं है कि पूरे मिलेंगे कि नहीं, तो वो फर्दर वाले उसमें।
नहीं नहीं, 10,000 पक्का है कि नहीं मिलेंगे, तो जो पक्का है नहीं मिलेंगे वो तो हमने पूरे ही डिस्काउंट कर दिए, पूरे ही माइनस कर दिए, तो उस पर थोड़ी ना प्रोविजन क्रिएट करेंगे। तो प्रोविजन क्रिएट करेंगे उसको माइनस करने के बाद जो अमाउंट आया 90,000 है मेरा रिसीवेबल मेरे हिसाब से, तो जो रिसीवेबल है उसी पे ही प्रोविजन क्रिएट किया जाएगा। यस और नो?
Yes sir.
एक बारी डेटर्स में से माइनस कर दिया और एक बारी पीएनएल अकाउंट में debit side provision for bad and doubtful debts. कितना प्रोविजन? 4500। क्लियर?
Yes sir.
अब लास्ट चीज जो अभी हमने सीखी, provision for discount on debtors 2.5%, provision for discount on debtors, provision for discount on debtors. अब ध्यान से देखना, बड़ा मजेदार पॉइंट। ट्रीटमेंट तो सिंपल सी है, एक बारी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट कर देंगे और एक बारी डेटर्स में से एज अ डिडक्शन। मजेदार पॉइंट तो क्या है? मजेदार पॉइंट है 2.5% प्रोविजन क्रिएट करना है डिस्काउंट का। अब ये 2.5% किस पे क्रिएट होगा आरुष आप बताएँगे? 1 लाख पे, 90,000 पे या 85,500 पे?
सर एट्टी फाइव फाइव
हो सकता है कि आप गलत हो, हो सकता है कि आप सही हो। आप कह रहे हो 85,500 पे क्रिएट होगा डिस्काउंट ऑन डेटर्स, जो ऊपर प्रोविजन क्रिएट किया है 5% वो हमें नहीं मिलेंगे या हो सकता है कि नहीं मिले?
हो सकता है नहीं मिलेंगे।
ओके सुयश, आप बताओ जो 2.5% क्रिएट होगा provision for discount on debtors वो 90,000 पे या 85,500 पे?
सर एटी फाइव पे होंगे because बोले सो because शायद वो ना मिले और अगर मिलेंगे तो हमें उन पे उनको ही डिस्काउंट देना पड़ेगा टू पॉइंट फाइव।
85,500 पे। रीजन ये है, कह रहे जो आपको लग रहा है कि वो पैसे मिलेंगे ही नहीं, वो तो आप पूरा लॉस मान चुके हो। जब हमने 4,500 माइनस कर दिए वो तो हमने पूरे डिस्काउंट कर दिए। यस और नो? हमने उनको माइनस कर दिया कि ये तो पैसे अब मुझे नहीं मिलेंगे शायद, तो वो तो पूरे माइनस कर दिए। अब मैं क्या मान रहा हूँ कि मुझे मिलेंगे 85,500, ये तो मैं ऑलरेडी लॉस मान चुका हूँ, कर तो दिया कॉन्सेप्ट ऑफ प्रूडेंस अप्लाई। अब बाकी फिर से कॉन्सेप्ट ऑफ प्रूडेंस अप्लाई कर रहा हूँ कि हो सकता है जो बाकी पैसे मिलेंगे उन पर डिस्काउंट देना पड़ेगा। तो कह रहे डिस्काउंट तो उनको ही दोगे ना जो पैसे मिलेंगे। 90,000 तो पक्का नहीं है कि पूरे मिलेंगे, 85,500 मोस्ट प्रॉब्ली मिल जाएँगे। तो discount, provision for discount on debtors, ध्यान से देखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रोविजन ऊपर भी है क्या, कोई बात नहीं। Provision for discount on debtors will be calculated after deducting, सबसे पहले further bad debts if any, provision for bad and doubtful debts, ये भी इफ एनी। तो अगर bad further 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 bad debts हैं और प्रोविजन फॉर बैड डेट्स है तो पहले वो माइनस होगा, उसके बाद प्रोविजन क्रिएट होगा। तो कैलकुलेट कर लेते हैं, 85,500 का 2.5% तो आया two one point three seven, two one three seven point five, तो उसको हम लिख देंगे two one three eight, eighty three four sixty two five hundred, ओ three sixty two, three sixty two four five hundred, two one three eight. तो एक बार यहाँ पे, एक बारी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड, एक बारी डेटर्स में से as a deduction. Provision for discount on debtors, easy, समझ आया?
Yes.
Very important, provision for this, वही सेम चीज, is calculated on the debtors that are left after deducting further bad debts and provision for doubtful debts. Easy है, इजी रहने देना।